What's up guys, this is your host Deep और आप देख रहे हैं आपका beast Baba चैनल। आज के वीडियो में हम बात करेंगे overtraining के बारे में। Beginners generally either do under training और overtraining, बट यहाँ पे हमें ये ध्यान रखना है कि हमें ना तो अंडर ट्रेनिंग में जाना है ना हमें overtraining करनी है। हमें एक एडिक्वेट अमाउंट ऑफ ट्रेनिंग करनी है जो डिफ़र कर सकती है पर्सन टू पर्सन और इवन गोल टू गोल। तो किसी दूसरे का ना फॉलो करके आपको अपने आप को देखना है और उस हिसाब से आपको अपना ट्रेनिंग ड्यूरेशन आइडेंटिफाई करना है। तो आज के वीडियो में मैं आपको चार ऐसे सिम्टम बताऊंगा जो बॉडी खुद आपको बताती है कि आप overtraining कर रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहला सिम्टम जो बॉडी हमको देती है वो है लैक ऑफ इम्यूनिटी। अगर आप overtraining कर रहे हैं तो आपकी बॉडी को एक्स्ट्रा काम करना पड़ेगा आपके मसल को ग्रो करने के लिए और उनको रिकवर करने के लिए। तो बॉडी जो टाइम इम्यूनिटी पे दे रही थी वो उसको थोड़ा सा कट डाउन करना पड़ेगा और आपके जो मसल है उस पर काम करना पड़ेगा, एक्स्ट्रा काम करना पड़ेगा क्योंकि आप overtraining कर रहे हैं। तो होता यह है कि जो आप डेली आपकी बॉडी वायरस बैक्टीरिया से फाइट करती थी और उनको मारती थी और आपके बॉडी को हेल्दी रखती थी, वो अब नहीं कर पा रही है क्योंकि उसको एक्स्ट्रा काम करना पड़ रहा है और वो कट डाउन नहीं कर सकती उस चीज़ को क्योंकि आप बॉडी पे एक्सेस प्रेशर दे रहे हैं। तो इससे जहां आपकी तबीयत एक साल में एक बार ख़राब होती थी, अब वो छः महीने में या तीन महीने में ही ख़राब हो जा रही है। नॉर्मल सर्दी ज़ुकाम जो आप अच्छे से हैंडल कर पाते थे अब वो आप नहीं कर पा रहे हो। जैसे ही मौसम चेंज हो रहा है आपकी तबीयत ख़राब होने लग गई है। तो अगर आप ये नोटिस कर रहे हैं तो हो सकता है आप overtraining कर रहे हो। सेकंड पॉइंट है you don't feel good after your workout. जब भी हम workout करते हैं तो हमारे शरीर में feel good hormone excrete होता है, लेकिन वहीं जब हम overtraining करने लग जाते हैं तो वो feel good hormone की जगह cortisol एक्सक्रीट होने लग जाता है। cortisol एक स्ट्रेस इंड्यूसिंग हार्मोन होता है। तो जहां आपको अच्छा लगना चाहिए workout के बाद, आपको एक मज़ा आना चाहिए जैसे एक्सरसाइज करते हैं, लेकिन आपको उसकी जगह you don't feel good after your workout. तो अगर ऐसा है तो हो सकता है आप overtraining कर रहे हैं। थर्ड पॉइंट बहुत ही मेजर पॉइंट है और आप इसको मेजर भी कर सकते हैं, वो है you are not getting the results. तो अगर आपका गोल है मसल गेन करना या आपका वेट लूज़ करना, तो अगर इसका उल्टा हो रहा है या आप अगर किसी प्लेटो पे आप रुक गए हैं जाके, आ, ये मान के कि आप डाइट भी अच्छे ले रहे हैं, स्लीप भी अच्छे ले रहे हैं, सब ट्रेनिंग भी आप अच्छी कर रहे हैं, सब कुछ आपका कांस्टेंट है, फिर भी अगर आपकी ग्रोथ नहीं हो रही है या आपका रिवर्स गियर लग गया है, मान लीजिए आपकी बाइसेप बारह इंच की थी और अब आप ट्रेनिंग हार्ड कर रहे हैं लेकिन आपकी बाइसेप बढ़ने की जगह कम होने लग गई है, साढ़े ग्यारह की हो गई है, या फिर आपको मान लीजिए वेट लूज़ करना था, आप सेवेंटी के जी के हैं और आप डाइट भी फॉलो कर रहे हैं, सब कुछ कांस्टेंट है, फिर भी सेवेंटी की जगह आपका सेवेंटी टू हो रहा है, यानी बढ़ रहा है वेट आपका, तो इसके पीछे रीज़न एक ज़रूर हो सकता है overtraining का, क्योंकि सब कुछ तो कांस्टेंट है, फिर क्या रीज़न है कि आपकी ग्रोथ नहीं हो रही बल्कि आप उल्टा चल रहे हैं या फिर प्लेटो हिट कर दे रहे हैं।
तो ये थर्ड पॉइंट बहुत मेजर पॉइंट है, कई लोग इससे गुजरते हैं। तो अगर आपके साथ भी ये हो रहा है तो आप OVERTRAINING कर रहे हैं। फोर्थ पॉइंट जो बिगिनर्स हैं वो बहुत अच्छी तरीके से रिलेट कर पाएंगे। फोर्थ पॉइंट ये है, you don't look forward to your workout. इसका मतलब ये है कि जब आप workout से आते हैं, जो बिगिनर्स हैं वो जैसे मैंने बोला रिलेट करेंगे, जैसे ही आप workout से आते हो आप सोचते हो कि अगले दिन मुझे क्या करना है। मान लीजिए मान लीजिए अगले दिन चेस्ट लगानी है आपको, तो आप इमेजिन करोगे, आप सोचोगे कि फर्स्ट मैं इंक्लाइन बेंच से स्टार्ट करूँगा, दस दस की प्लेट लगाऊंगा, दस रैप मारूंगा, फिर मैं ढाई बढ़ाऊँगा, आठ रैप मारूंगा, फिर मैं ढाई बढ़ाऊँगा, फिर मैं उससे छः रैप मारूंगा, फिर मैं किसी स्पॉटर को लाऊंगा और उसमें ढाई और लगाऊंगा, इतना वेट मैंने कभी नहीं लिया, मैं ट्राई करूंगा एक रैप या दो रैप निकालने के लिए। इन शॉर्ट आप इमेजिन करेंगे कि कल मुझे क्या करना है। आप अभी आए हो, चौबीस घंटे बाद आपको जिम जाना है, लेकिन आप इतना, इतने घुसे हुए हो उसमें, इतना अच्छा लग रहा है आपको कि आप कल की अभी से सोचने लग जा रहे हो। लेकिन जब आप OVERTRAINING करने लग जाते हो तो अगर मान लीजिए आप सुबह workout कर रहे हो तो सुबह आपने workout किया, फिर आपका दिन कैसे निकल गया आपको पता नहीं चला, शाम को आप सो गए और कब आपका अलार्म बज गया सुबह और आपका जाने का टाइम हो गया जिम, तो वो आपको आप मोटिवेट ही नहीं होगे, आपको मन ही नहीं करेगा जिम जाने का। आप सुबह उठोगे, आपने चाय पी, कॉफ़ी पी, या फिर आपने कुछ ब्रेकफास्ट लिया या प्री workout लेके आप जिम चले गए अपना मन मार के और workout करके आ गए। तो अगर ये आपके साथ हो रहा है, एक दिन दो दिन समझ में आता है, लेकिन अगर आपके साथ ये कांस्टेंट हो रहा है तो आप OVERTRAINING कर रहे हैं। हमें एक्चुअली ये कह के ब्रेन वॉश कर दिया गया है कि मोर इज़ बेटर, जितना आप जिम में कसरत करेंगे वो बेटर है, बल्कि बेटर इज़ बेटर। ज़्यादा करने से कुछ नहीं होगा, थोड़ा थोड़ा डेली करने से कुछ होगा। तो बॉडी ऐसे ही बनती है, एक दिन में बॉडी नहीं बनाई जाती। कई लोग बोलते हैं gym should be your second home, बल्कि उल्टा है। जिम आपको एक घंटा मैक्सिमम दो घंटा ही करने हैं, बाकी टाइम तो आपको घर पे ही बिता बिताने हैं। तो ये भी एक गलत स्टेटमेंट है। अगर आप ये लेके चल रहे हैं कि मुझे जिम में चार पाँच घंटे निकालने हैं, सुबह भी जा रहा हूँ, शाम को भी जा रहा हूँ, हफ्ते में एक दिन भी रेस्ट नहीं ले रहा हूँ, तो आप OVERTRAINING कर रहे हैं और ये बहुत गलत है। इससे आपको फ़ायदा नहीं होगा, नुकसान ही होगा। आखिर में जाते जाते मैं आपको बता दूं कि अगर आप डेली का पैंतालीस मिनट निकाल सकते हैं, पंद्रह मिनट आप वर्क वार्म अप में दे दीजिए, पंद्रह पैंतालीस मिनट आप एक्सरसाइज कर लीजिए, बाकी पैंतालीस पंद्रह मिनट आप कूल डाउन कर सकते हैं, या फिर अगर आपको फैट लूज़ करना है, आप कार्डियो करना चाहते हैं तो बीस मिनट आप कार्डियो भी कर सकते हैं डेली बेसिस पे। अगर आप इनको सम अप करेंगे तो एक से डेढ़ घंटे का आपका शेड्यूल बनता है डेली बेसिस का, और हफ्ते में मिनिमम एक दिन का आप रेस्ट लीजिए। अगर आप ये रूटीन फॉलो करेंगे तो कभी भी आप किसी OVERTRAINING के दौर से नहीं गुजरेंगे। और अगर आपको लग रहा है कि आप OVERTRAINING कर रहे हैं तो एक दिन की जगह आप दो से तीन दिन का ब्रेक लीजिए, अपनी बॉडी को रिकवर होने दीजिए और फिर वापस हिट करिए जिम। देखिए आपकी जो स्ट्रेंथ होगी, जो स्टेमिना होगा, वो सब बढ़ावा मिलेगा, आपको अच्छा लगेगा। और जो ये चारों सिम्टम मैंने बताए उन चारों सिम्टम आपको नहीं दिखेंगे अपनी डेली workout रूटीन में। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आया तो प्लीज़ एक लाइक करके ज़रूर जाना, चैनल को subscribe कर लीजिए। मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में। Until then, peace out.